Hello students, maths zone के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है और आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं अंतराल में संततता के बारे में। तो किस प्रकार से आपके पास अंतराल दिया हुआ होगा और आप किस प्रकार से उसकी संततता चेक करेंगे, देखते हैं। सबसे पहले हम ले रहे हैं संवृत अंतराल। संवृत अंतराल तो आपको पता होगा कि संवृत अंतराल हमने पढ़ा था इलेवेंथ क्लास में, और संवृत अंतराल को किस प्रकार से लिखा जाता है, उसको इस प्रकार से लिखा जाता है। तो पहला पॉइंट होगा इसमें कि जो इसका संवृत अंतराल में भी विवृत अंतराल, विवृत अंतराल का मतलब है ए कॉमा बी इस प्रकार से के प्रत्येक बिंदु पर, के प्रत्येक बिंदु पर फलन क्या होना चाहिए, संतत होना चाहिए। प्रत्येक बिंदु पर फलन संतत होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट होगा कि x बराबर a की दाईं सीमा यानी कि राइट हैंड लिमिट संतत होनी चाहिए। तीसरा कि x बराबर b की बाईं सीमा यानी कि लेफ्ट हैंड लिमिट संतत होनी चाहिए। तो ये तीन पॉइंट है। अब इसका मतलब क्या है वो हम देखते हैं। अगर जैसे उदाहरण के तौर पे मैं लेता हूं तीन कॉमा पांच इस प्रकार से लिया, तब इसका अंतराल के रूप में हम किस प्रकार से चेक करेंगे संतत होगा कि नहीं होगा, तो हम ये देखेंगे कि प्रत्येक अवयव बिंदु, प्रत्येक बिंदु का मतलब है तीन और पांच के बीच का। पहला पॉइंट क्या बोल रहा है, संवृत अंतराल, इसका मतलब है तीन कॉमा पांच इस प्रकार से। तो अब इसका मतलब है तीन और पांच के मध्य का प्रत्येक बिंदु पर यह फलन क्या होना चाहिए, संतत होना चाहिए। दूसरा क्या है कि जो तीन के लिए, तीन के लिए कौन सी लिमिट होनी चाहिए, राइट हैंड लिमिट, वो क्या होनी चाहिए, संतत होनी चाहिए। यानी कि अगर आप राइट हैंड लिमिट निकालते हैं और अनंत मिल जाता है, अपरिभाषित मिलता है, तो फिर वो संतत नहीं होगा। फिर इसके लिए यानी कि पांच के लिए आप निकालेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट, और वो भी क्या होनी चाहिए, संतत होनी चाहिए। तो इसके प्रत्येक बिंदु पर, प्रत्येक बिंदु पर, ठीक है। अब बाद में हम एग्जाम्पल देखेंगे, उससे आपको आइडिया लग जाएगा। तो ये हमारे पास किसके लिए है, ये हमारे पास है संवृत अंतराल के लिए, ठीक है।
अब हमारे पास है विवृत अंतराल, हमारे पास है विवृत अंतराल। अब विवृत अंतराल क्या आ गए कि विवृत अंतराल हमने देख लिया ए कॉमा बी। अब इसके प्रत्येक बिंदु पर फलन अगर संतत है, इसके प्रत्येक बिंदु पर, प्रत्येक बिंदु का मतलब क्या है, इन दोनों के मध्य का प्रत्येक बिंदु पर फलन संतत होना चाहिए। ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। जब भी विवृत अंतराल आता है तो ए और बी को काउंट नहीं करना, ए और बी के मध्य के जितने भी ए बिंदु होंगे उनको अपन काउंट करेंगे। ठीक है, आगे बात समझ में। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे कि कौन से फलन अपने प्रांत में संतत होते हैं, ये चीज अपन देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। अब हमारे पास कुछ संतत फलन है जो अपने प्रांत में, ये जो संतत फलन है अपने प्रांत में क्या होते हैं, संतत होते हैं। जैसे पहला है तत्समक फलन, ये हमने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है फलनों के प्रकार में कि तत्समक फलन होता है एफ एक्स बराबर एक्स। अगर हम इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं तो इसका ग्राफ इस प्रकार से बनता है, यानी कि हम दो रखेंगे तो हमें दो मिलेगा, यानी कि एक्स का मान दो और वाई का मान भी दो ही होगा। तो इस प्रकार से एक सीधी रेखा मिलती है। तो ये जो तत्समक फलन है अपने प्रांत के अंदर क्या होता है, संतत होता है। फिर बात आती है अचर फलन की, तो अचर फलन होता है एफ एक्स बराबर सी। अब इसका मतलब क्या है कि एफ एक्स बराबर मैं जैसे लिखता हूँ चार, एक्स के मान कोई भी अपन वैल्यू पुट करेंगे तो आंसर हमेशा चार ही मिलेगा। ठीक है, तो ये हमारे पास इस प्रकार का जो फलन होता है वो अचर फलन होता है। और अचर अचर फलन का ग्राफ किस प्रकार से बनता है, अचर फलन का ग्राफ हमेशा एक्स अक्ष के समांतर बनता है, लाइन जो बनेगी वो एक्स अक्ष के समांतर होगी। तो ये टूटेगी नहीं लाइन, ये डायरेक्ट सीधी बनती रहेगी। तो इसका मतलब है कि जो अचर फलन होता है वो अपने प्रांत में क्या होता है, संतत होता है। अब बात हम कर रहे हैं तीसरा बहुपद फलन कि बहुपद फलन क्या होता है। बहुपद फलन आप जानते हैं कि एफ एक्स बराबर, आप देख सकते हैं कि ए एक्स की power n plus b x की power n minus one plus c x की पावर एन माइनस टू, ऐसे लेके अपन बहुत सारे ले सकते हैं पद। तो बहुपद फलन में जो भी बहुपद फलन होता है वो अपने प्रांत में सदैव क्या होता है, संतत होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने लिखा three x square plus two x, आप चाहें तो कुछ भी लिख सकते हैं, आप चाहें तो एफ एक्स बराबर three x cube plus four x plus six, ये भी एक बहुपद फलन ही होगा। जैसे एक और लिख देते हैं एफ एक्स बराबर थ्री एक्स माइनस वन, ये भी एक बहुपद फलन ही है। तो जो बहुपद फलन होते हैं वो सदैव क्या होते हैं, संतत होते हैं। अब बारी आती है परिमेय फलन की। तो परिमेय फलन क्या है, एक्चुअली परिमेय फलन है दो बहुपद फलनों का साथ में लिखा जाना, तो p x upon q x. अब इसमें एक चीज याद रखनी है कि क्यू एक्स कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, क्यू एक्स कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। अगर क्यू एक्स जीरो हो जाता है तो फिर परिमेय फलन संतत नहीं होगा। तो परिमेय फलन अपने प्रांत में सदैव क्या होता है, संतत होता है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि क्यू एक्स जीरो नहीं होना चाहिए। फिर आपके पास आता है चरघातांकी फलन। चरघातांकी फलन ए की पावर एक्स, जब ए का मान क्या हो, जीरो से बड़ा हो, तो ये भी क्या होगा, संतत होगा। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि त्रिकोणमिति फलन, त्रिकोणमिति फलन कौन कौन से हमने देखा था, पहले भी देखा था कि साइन एक्स और कॉस एक्स अपने प्रांत में सदैव क्या होते हैं, संतत होते हैं। ठीक है, इसके अलावा टेन एक्स और कॉट एक्स की बात आती है तो उन टेन एक्स और कॉट एक्स को जब हम ग्राफ बनाते हैं तो टेन एक्स में पाई बाई टू पर इन्फिनिटी की ओर चला जाता है, तो पाई बाई टू पर वो संतत नहीं होता है, लेकिन साइन एक्स कॉस एक्स प्रत्येक बिंदु पर संतत होगा। अगर आप चाहें तो हम प्रांत की बात करते हैं तो प्रांत में आपने देखा होगा, त्रिकोणमिति में पढ़ा होगा या इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में भी आपने पढ़ा होगा कि टेन एक्स का कॉट एक्स का क्या प्रांत होता है। अगर वो प्रांत हम लेते हैं तो उस प्रांत में वो फलन क्या होंगे, संतत होंगे। तो जो स्टैंडर्ड प्रांत माना जाता है उसमें टेन एक्स कॉट एक्स भी संतत होता है, क्योंकि जो स्टैंडर्ड प्रांत माना जाता है उसमें पाई बाई टू हुआ, जहां पर अनंत जा रहा है वो काउंट नहीं किया जाता। तो ये चीज याद रखिएगा। तो ये हमारे पास कुछ फलन है जो संतत होते हैं। अब हमारे पास कुछ असंतत फलन है, तो असंतत फलन देखिए कौन कौन सा है। पहला है महत्तम पूर्णांक फलन। आप जानते हैं कि महत्तम पूर्णांक फलन क्या होता है, ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा है, तो अगर याद नहीं है तो देख लेते हैं। जैसे तीन पॉइंट चार लिखते हैं तो इसका महत्तम पूर्णांक फलन के अंतर्गत इसका मान हो जाएगा तीन। अगर माइनस दो पॉइंट सात लिखते हैं तो इसका आंसर आएगा माइनस का तीन। तो नज़दीकी जो पूर्णांक शो करता है, कम पूर्णांक, यानी कि आपकी जो वैल्यू है उससे कम वाला पूर्णांक होना चाहिए, नज़दीकी पूर्णांक, वो शो करता है महत्तम पूर्णांक फलन। और ये महत्तम पूर्णांक फलन सदैव पूर्णांकों पर, प्रत्येक पूर्णांक पर ये क्या होता है, असंतत होता है। इसी प्रकार से जो टेन एक्स और सेक एक्स है वो plus minus pi by two, three pi by two, so on, यानी कि नब्बे, दो सौ सत्तर, इनके ऊपर क्या है, अनंत पे चला जाता है इनका ग्राफ, इसलिए यहाँ इन बिंदुओं पर ये असंतत होते हैं। इन बिंदुओं के अलावा कोई भी बिंदु होगा तो वहां पर ये क्या होंगे, संतत होंगे। कॉट एक्स कॉसेक एक्स है zero plus minus pi plus minus two pi, इनके ऊपर अनंत चला जाता है इनका ग्राफ, तो इसलिए ये इनके ऊपर क्या होते हैं, असंतत होते हैं। इनके अलावा कोई भी होंगे बिंदु तो वहां पर संतत होंगे। एफ एक्स बराबर sine one upon x cos one upon x, x बराबर जीरो पर, एक्स बराबर जीरो पे ये क्या हो जाएंगे, ये असंतत हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, असंतत हो जाएंगे। ये आपको याद रखना है।
आपको क्या करना है, याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि एफ एक्स बराबर ई की पावर है वन अपॉन एक्स, ये भी क्या हो जाएगा, एक्स बराबर जीरो पे असंतत होगा, और एफ एक्स बराबर वन अपॉन एक्स, एक्स बराबर जीरो पे क्या होगा, असंतत। ये तो कॉमन सेंस है, वन अपॉन जीरो इन्फिनिटी होता है, और जब भी कोई वैल्यू अपन पुट करते हैं इन्फिनिटी आती है तो अनिर्धारित या अपन बोलते हैं अपरिभाषित है, अपरिभाषित होने पर वो सदैव असंतत होता है। जहां पर भी लिमिट रखने पर अपरिभाषित आता है तो वो हमेशा असंतत फलन ही होगा। अब हम एक एग्जाम्पल देखेंगे जिसके अंतर्गत आपको मिलेगा एक अंतराल, और अंतराल के बल पर हम किस प्रकार से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं वो हम देखेंगे। अब एक एग्जाम्पल है कि आपको इस प्रकार से क्वेश्चन दिया और आपको अंतराल दिया हुआ है, इस अंतराल में आपको संततता का परीक्षण करना है। तो सबसे पहले जब भी आपके पास अंतराल दिया हुआ है तो आपको देखना है कि ये कौन सा अंतराल है। ये हमारे पास संवृत अंतराल है, तो इसका मतलब इसमें तीन पॉइंट्स आएंगे। तो पहला पॉइंट होगा कि माइनस दो का राइट हैंड लिमिट, दूसरा पॉइंट होगा तीन का लेफ्ट हैंड लिमिट। तो हम यहाँ पर एक शॉर्ट में भी लिख सकते हैं, दोनों मेथड्स बता देता हूं मैं। हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि x बराबर माइनस दो की राइट हैंड लिमिट के लिए क्या लिखेंगे, limit x tends to minus two plus f x, limit h tends to zero f minus two plus h. Minus दो से बड़ा, x का मान माइनस दो से बड़ा कहाँ है, x का मान माइनस दो से बड़ा यहाँ है, तो ये मान हम कहाँ रखेंगे, इसके अंदर रख देंगे। तो चलिए रखते हैं limit h tends to zero one minus two minus two plus h. अब इसको सॉल्व करते हैं, limit h tends to zero one minus minus हो जाएगा plus four minus two h, value put करेंगे तो आंसर क्या आएगा, फाइव। तो हमारे पास आंसर क्या आया, फाइव आया। अगर यहां पर हमारे पास अनंत आ जाता, अगर अनंत आ जाता तो ये राइट हैंड लिमिट अस्तित्व में नहीं होती, और अगर ये अस्तित्व में नहीं होती तो ये फलन संतत नहीं होता, हमें आगे करने की जरूरत नहीं रहती। हम यहाँ पे अगर अनंत मिलता तो हम लिखते हैं कि राइट हैंड लिमिट का x बराबर माइनस दो की राइट हैंड लिमिट का अस्तित्व नहीं है, अतः ये फलन संतत नहीं होगा। अब हम बात करेंगे किसकी, तीन के लिए। तो x बराबर तीन की लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए, तो इसको किस प्रकार से लिखेंगे, limit x tends to three minus f x, limit h tends to zero f three minus h. Three minus h का मतलब तीन से छोटा, तो तीन से छोटा कौन सा, देखिए x का मान तीन से छोटा ये रहा, इसके अंदर हम मान रखेंगे। तो रख देते हैं limit h tends to zero तीन माइनस एच माइनस एक। तो इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आया, तीन दूनी छः माइनस दो एच माइनस एक, और लिमिट का यूज़ कर लिया तो छः माइनस एक बच गया पाँच, तो ये भी पाँच आ रहा है। आगे बात समझ में, तो इसका मतलब इसका भी अस्तित्व है। अब हम क्या करेंगे, अब हम चेक करेंगे, यहाँ पे इसको ऐसा कर देते हैं। अब हम क्या चेक करेंगे कि विवृत अंतराल दो कमा तीन के प्रत्येक अवयव, यानी माइनस दो कमा तीन, माइनस दो कमा तीन के प्रत्येक अवयव, इन दोनों को काउंट नहीं करना है। इनके अलावा माइनस दो और तीन के अलावा कौन कौन से पॉइंट हैं, इसके अलावा है जीरो और एक। तो आपको चेक करना पड़ेगा x बराबर जीरो पर, और आपको चेक करना पड़ेगा x बराबर एक पर भी। तो क्या आएगी, लेफ्ट हैंड लिमिट आएगी, राइट हैंड लिमिट आएगी इसकी, और क्या आएगा एफ ऑफ जीरो, इसकी भी लेफ्ट हैंड लिमिट आएगी, राइट हैंड लिमिट आएगी, और क्या आएगा एफ ऑफ वन आएगा। तो ये तो आपको ज्ञात करना आता ही है, अगर नहीं आता है तो फिर भी आप देख लीजिए किस प्रकार से लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे जीरो के लिए। जीरो के लिए लेफ्ट हैंड लिमिट होगी जीरो से छोटी, तो जीरो से छोटा कौन है ये, तो आपको जो मान लिखना है वो इसके अंदर लिखना है। राइट हैंड लिमिट होती है जीरो से बड़ी, तो जीरो से बड़ी कौन है ये, तो आपको ये मान लिखना है, ठीक है। एफ ऑफ जीरो, जीरो के बराबर, जीरो के बराबर कहाँ देखिए यहाँ पे, तो ये मान लिखना है, ठीक है। इसी प्रकार से x बराबर एक के लिए, तो x बराबर एक के लिए भी आप क्या करेंगे, सेम ही करेंगे। तो x बराबर एक के लिए left hand limit, left hand limit का मतलब है एक से छोटा, तो एक से छोटा कौन सा है, ये रहा, x का मान एक से छोटा, तो इसके अंदर ये मान लिखना है। राइट हैंड लिमिट जब हम सॉल्व करेंगे तो राइट हैंड लिमिट होती है एक से एक से बड़ी, तो एक से बड़ी के लिए इसमें हम मान लिखेंगे। और f is equal to one है, यहाँ पर सॉरी एफ वन है, तो यहाँ पर वन रखना अपन को x की जगह, तो यहाँ पे रखेंगे, तो ये इसमें मान रखेंगे। तो ये मान भी अगर आपस में बराबर आते हैं, ये तीनों मान भी और ये तीनों मान भी बराबर आते हैं, तो ये जो फलन है क्वेश्चन में हमने लिया है वो इस अंतराल में संतत होगा, वो इस अंतराल में क्या होगा, संतत होगा। आई बात समझ में? तो जब भी अंतराल आता है तो आपको क्या करना है, जो ये ए दिया है, जो पहले दिया हुआ होगा, उसकी आपको राइट हैंड लिमिट निकालनी है, जो बी दिया है उसकी आपको लेफ्ट हैंड लिमिट निकालनी है। अगर राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट में अनंत मिल जाता है, यानी कि अपरिभाषित होता है, तो आपको आगे करने की जरूरत नहीं है। आप सीधा लिखेंगे कि इसके लिए राइट हैंड लिमिट या फिर इसके लिए लेफ्ट हैंड लिमिट का अस्तित्व नहीं है, अतः फलन संतत नहीं होगा। अगर ये दोनों चेक करने के बाद में आपको संख्या मिल जाती है, फिर आपको क्या करना है, इन दोनों के मध्य का यानी कि विवृत अंतराल लेना है और विवृत अंतराल के पॉइंट्स को ऊपर आपको चेक करना है। अगर आप ये इतनी चीज नहीं करना चाहते हैं तो आप सीधा सा एक चीज लिख सकते हैं आपको सिर्फ ये दो चीजें करनी पड़ेगी, आपको ये और ये लिखने की जरूरत नहीं है। आप सीधा लिखेंगे कि x बराबर माइनस टू की राइट हैंड लिमिट के लिए, राइट हैंड लिमिट के लिए हमने क्या लिया, माइनस टू से बड़ा लिया, माइनस टू से बड़ा यानी कि ये वाला लिया। ये क्या है, वन माइनस टू एक्स। तो वन माइनस टू एक्स क्या है, एक बहुपद फलन है, एक बहुपद फलन है। और हम जानते हैं कि बहुपद फलन प्रत्येक बिंदु पर क्या होता है, संतत होता है। तो हम सीधी सी भाषा भी लिख सकते हैं कि x बराबर माइनस टू की राइट हैंड लिमिट के लिए फलन क्या होगा, मैं यहां पर लिख देता हूं, फलन एफ एक्स बराबर वन माइनस टू एक्स एक बहुपदीय फलन है, बहुपदीय फलन है, अतः यह संतत होगा, x बराबर माइनस दो पर संतत होगा। तो जो बहुपदीय फलन होते हैं वो अपने प्रांत पर क्या होते हैं, सदैव संतत होते हैं। इसी प्रकार से जब आप इसकी बात करेंगे तो इसके लिए आप क्या लिखेंगे, थ्री माइनस लिखा, थ्री से छोटा, ये थ्री से छोटा यानी कि ये, तो इसके लिए आप लिख देंगे एफ एक्स बराबर टू एक्स माइनस वन। इसकी जगह आपको क्या लिखना है, टू एक्स माइनस वन लिखना है और लिख देंगे बहुपदीय फलन है अतः एक्स बराबर तीन पर संतत होगा। तो आपको ये चीज लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप भाषा से भी इन दोनों पॉइंट्स को लिख सकते हैं, लेकिन ये पॉइंट्स तो आपको सिद्ध करने ही होंगे। ठीक है, आगे बात समझ में। अगर आपने इसका पहले पार्ट का वीडियो नहीं देखा है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना भी ना भूलें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले हमारे नए वीडियो का। Thanks for watching.